Hello dear student, welcome back to the lecture series of digitalelectronics. पिछले वीडियो में हमने डिस्कस किया था Digital to Analog Converter किस तरह से वर्क करता है और हमने देखा था बाइनरी वेटेड रजिस्टर में क्या-क्या प्रॉब्लम्स होते हैं। ओके, तो उसमें सबसे बड़ा डिसएडवांटेज ये था कि उसमें वेटेड रेजिस्टेंस की वैल्यू हमें चाहिए थी और वेटेड रेजिस्टेंस के लिए हमें ऐसे ऐसे रजिस्टर चाहिए जिसमें वैल्यू कंटिन्यूअस इंक्रीज होती रहती है। जिस, जितने भी बीट हम यूज़ करेंगे उससे ज़्यादा हमें रजिस्टर यूज़ करने पड़ते हैं। तो इसका सॉल्यूशन हमें मिलता है R to R ladder digital to analog converter से। यहाँ पे जो हमने डायग्राम दिखाया है ये डायग्राम है R to R ladder digital to analog converter का, जिसमें एक power supply, DC power supply, reference voltage use किया गया है और R to R, R to R, R to R से लेडर डायग्राम बनाया गया है, जिसमें दो ही रेजिस्टेंस की वैल्यू हमें चाहिए, एक चाहिए आर की और दूसरा चाहिए टू are की। यानी कि फॉर एग्जांपल अगर हम R is equal to one kilo ohm use करते हैं तो हमें टू are चाहिए, तो two R is equal to two multiply by one kilo ohm is equal to two kilo ohm. अगर हमारे पास ये दोनों रजिस्टर है one kilo ohm and two kilo ohm तो हम ये पूरा नेटवर्क बना सकते हैं। और ये जो नेटवर्क है इसमें आर और टू are से हमें अलग-अलग वोल्टेज का स्केलिंग मिलेगा और वोल्टेज से हमें अलग-अलग करंट की वैल्यू मिलेगी, जिससे हम अलग-अलग आउटपुट वोल्टेज सेट कर सकते हैं। और इन सब करंट से हमें यहाँ पे अलग एक, जिससे हमें मिलेगी करंट की अलग-अलग वैल्यू। और ये जो हमारा ऑपरेशनल एम्पलीफायर है इसको हमने बोला था लास्ट टाइम ओपैम्प। ओके, ये जो ऑपरेशनल एम्पलीफायर है ये समिंग एम्पलीफायर बन के यहाँ पे काम करेगा। जो भी यहाँ पे इन्वर्टिंग टर्मिनल, ये जो टर्मिनल है ये इन्वर्टिंग टर्मिनल है, जो भी करंट आएगा इन सब करंट को ऐड करेगा और यहाँ पे आउटपुट वोल्टेज जनरेट करेगा। यहाँ पे एक फीडबैक रेजिस्टर हमने अटैच कर रखा है जो कि वोल्टेज गेन को कंट्रोल करने में हेल्प करता है। ओके, तो यहाँ पे जो हमारे पास वोल्टेज सोर्स है इस वोल्टेज सोर्स को हम रेफरेंस वोल्टेज बोलेंगे और यहाँ पे जो फर्स्ट नोड यहाँ पे बनता है इसकी वैल्यू यही वोल्टेज होगी। ओके, यानी कि यहाँ पे हमें वोल्टेज मिलेगा we are. Okay, ये जो वोल्टेज है वो नेक्स्ट नोड पे ट्रांसफर होता है, तो इन दोनों रेजिस्टेंस की मदद से इसकी वैल्यू हो जाती है V R divide by two. Okay, यही वोल्टेज यहाँ पे अगर आप चेक करोगे तो ये वोल्टेज सोर्स बनेगा और ये वोल्टेज डिवाइडर बनेगा, जिसकी मदद से यहाँ पे जो वोल्टेज मिलेगा वो आपको मिलेगा V R divide by two raise to two, यानी कि डिवाइड बाय फोर। ओके, यहाँ पे अगर आप फिर से चेक करोगे तो ये वोल्टेज सोर्स बनेगा और यहाँ पे आपको जो वोल्टेज मिलेगा वो इन दोनों रजिस्टर की वजह से यहाँ पे मिलेगा V R divide by two raise to three. Okay, ऐसे ही आप कंटिन्यू अलग-अलग बीट ऐड करते जाओगे तो यहाँ पे आपको लास्ट में मिलेगा V R divide by two raise to N.
ओके, तो इस तरीके से यहाँ पे हमने वोल्टेज को स्केल किया है। जिस तरह से हमने पिछले वीडियो में देखा था कि बाइनरी वेटेड रजिस्टर यूज किए थे जिससे हमें अलग-अलग वैल्यू का यहाँ पे करंट मिल रहा था। ये जो करंट था वो पिछले केस में यहाँ पे रेजिस्टेंस की वैल्यू चेंज होते ही होने की वजह से यहाँ पे करंट में चेंज मिलता था। ओके, तो यहाँ पे अभी हमने क्या किया है, रेजिस्टेंस की वैल्यू कॉमन कर दी है, लेकिन जो वोल्टेज था उस वोल्टेज में स्केलिंग करने के लिए हमने यहाँ पे बीच में एक रेजिस्टर ऐड कर दिया है। ओके, जो बाइनरी वेटेड रेजिस्टर था उसमें यहाँ पे रेजिस्टर नहीं था, डायरेक्टली कनेक्टेड था। ओके, तो हमने क्या किया है, एक रेफरेंस वोल्टेज ले लिया, उससे एक वोल्टेज डिवाइडर बनाया, तो वोल्टेज डिवाइडर से इसकी वैल्यू मिलेगी हमें यहाँ पे V R divide by two. Okay, तो ये जो रेजिस्टेंस है, इस रेजिस्टेंस की वजह से यहाँ पे वोल्टेज स्टेप डाउन या वोल्टेज का स्केलिंग आपको मिलेगा। ओके, तो फिर हमें जो यहाँ पे लास्ट में मिलेगा उस वोल्टेज की वैल्यू मिलेगी V R reference voltage divide by two raise to N. Okay, तो ये जो वोल्टेज मिल रहे हैं वो ये वोल्टेज ये रेजिस्टेंस की वजह से स्केलिंग होते जाएंगे। ओके, तो यहाँ पे हमें वोल्टेज डिवाइडर के मदद से यहाँ पे V R by two, V R by four, V R by two raise to N इतने वोल्टेज मिल सकते हैं। आपको यहाँ पे जितने भी बीट यूज करने हैं उसके हिसाब से आपको यहाँ पे वोल्टेज डिवाइडर ऐड करने पड़ेंगे। ओके, ये जो वोल्टेज डिवाइडर है वो वोल्टेज स्केलिंग के लिए यूज होंगे। ओके, तो यहाँ पे बहुत ही सिंपल तरीके से आप नंबर ऑफ बीट ऐड कर सकते हो with the help of this voltage divider. Okay, तो यहाँ पे हमें अलग-अलग वोल्टेज मिलेंगे, उस वोल्टेज के हिसाब से यहाँ पे हमें current I one, I two, I three up to I N current मिलेगा। वो सब करंट को हम ऐड करके इन्वर्टिंग टर्मिनल पे अटैच करेंगे। ओके, तो फर्स्ट करंट हमें क्या मिलेगा, सिंपल करंट का इक्वेशन हमारे पास है ओहम्स थ्योरम के हिसाब से। ओके, तो करंट I one की वैल्यू हमें क्या मिलेगी, I one is equal to voltage क्या है यहाँ पे, वोल्टेज है V R divide by resistance क्या है, रेजिस्टेंस है टू are, तो हम यहाँ लिख देंगे टू are. तो simple V is equal to I R जो हमारा ओहम्स थ्योरम है उससे हमें मिल जाएगी I one की value. I is equal to voltage divide by resistance. तो वोल्टेज हमारा था रेफरेंस वोल्टेज फर्स्ट नोड पे और रेजिस्टेंस था टू are, तो हमने यहाँ लिख दिया टू are. तो इस तरह से हमें फर्स्ट एक करंट की वैल्यू मिल गई। सेकंड I to की वैल्यू हमें चाहिए तो फिर से V divide by R, तो V is equal to यहाँ पे कितना वोल्टेज है we are by two, तो यहाँ लिख देंगे V R divide by two divide by, तो यहाँ पे रेजिस्टेंस की वैल्यू हमारे पास कितनी है टू are, फिर से यहाँ लिख देंगे टू are, तो करंट हमें क्या मिलेगा we are divide by, ये टू नीचे आ जाएगा तो two multiply by two four into R. तो ये सेकंड हमें करंट की वैल्यू मिल गई V R by four R. Okay, ये रेफरेंस वोल्टेज है और ये रेजिस्टेंस की वैल्यू है। तो इन दोनों को आप कंपेयर करोगे तो यहाँ पे V R by two R है, यहाँ पे है V R by four R, यानी कि यहाँ पे I two is equal to आप लिख सकते हो I one divide by two. Okay, I one की वैल्यू क्या है V R by two R, तो यहाँ पे आप रिप्लेस करोगे तो यहाँ पे फिर से आपको यही वैल्यू मिल जाएगी। ओके, यानी कि I one की जो वैल्यू है आई टू से डबल है। ओके, यानी कि अगर आपको आई टू की वैल्यू I one से चाहिए तो I one को आप हाफ कर दोगे तो आपको आई टू की वैल्यू मिल जाएगी। ओके, नेक्स्ट है I three के लिए, तो I three Is equal to, तो यहाँ पे ऐसा क्यों हो रहा है, क्योंकि यहाँ पे जो वोल्टेज है उस नोड का वोल्टेज यहाँ पे हाफ हो गया है, तो वोल्टेज हाफ होगा तो करंट भी हाफ हो जाएगा। ओके, सिमिलरली हम I three की वैल्यू भी निकाल सकते हैं। I three is equal to V R divide by voltage कितना है यहाँ पे, नोड वोल्टेज है V R by two raise to two यानी कि four divide by two R, तो यहाँ पे लिख देंगे टू are, तो हमें वैल्यू मिलेगी V R divide by eight R. Okay, तो यहाँ पे आप इसे I one से कंपेयर करोगे तो I one की वैल्यू है V R by two R, तो यहाँ पे I three की वैल्यू मिलेगी आपको I one divide by four, यानी कि जो I one current था उससे फोर्थ टाइम कम आपको यहाँ पे I three में करंट मिलेगा। ओके, इसी तरीके से आप I N current की वैल्यू निकाल सकते हो। I N is equal to V R divide by two raise to N minus one divide by two R. Okay, तो यहाँ पे आप इसे I one से कंपेयर करोगे तो आपको वैल्यू मिलेगी I one I N is equal to I one divide by two raise to N minus one, ये होगी I N की वैल्यू। ओके, और यहाँ पे आप देख रहे हो यहाँ पे जब भी बीट हम ऐड करेंगे तो ये बीट है फॉर एग्जांपल वन, तो क्या होगा, ये जो कनेक्शन है वो यहाँ पे शॉर्ट सर्किट हो जाएगा। Okay, for example B two की वैल्यू भी वन है तो यहाँ पे भी शॉर्ट सर्किट हो जाएगा। फॉर एग्जांपल बी थ्री की वैल्यू जीरो है तो यहाँ पे ये ओपन सर्किट होगा, तो ओपन सर्किट के वक्त I three की वैल्यू क्या रहेगी, जीरो रहेगी, क्योंकि जब क्लोज क्लोज सर्किट होता है तो क्लोज सर्किट में ही करंट पास हो सकता है। ओके, फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे बी एन की जगह पे बी फोर है तो बी फोर में फॉर एग्जाम्पल जीरो है तो यहाँ पे भी ओपन रहेगा, जिसकी वजह से ये जो आई फोर करंट होगा वो आई फोर करंट जीरो होगा। ओके, तो इसकी वजह से आपको यहाँ पे टोटल करंट कौन कौन सा मिलेगा, टोटल करंट में एडिशन मिलेगा I one plus I two, तो यहाँ पे जो करंट फ्लो होगा वो current total is equal to होगा I one plus I two, क्योंकि बाकी के दोनों करंट की वैल्यू यहाँ पे जीरो है, क्या क्योंकि यहाँ पे बीट की वैल्यू जीरो जीरो है। ओके, जब ये बीट वन होते हैं तभी ये स्विच एक्टिवेट होता है और शॉर्ट सर्किट होता है, यानी कि ये जो बीट है वो कंट्रोल बीट है, ये स्विच को कंट्रोल करने के लिए हम इस बीट को यूज करते हैं। ओके, तो यहाँ पे मैं टोटल करंट का इक्वेशन लिखता हूँ, total current is equal to I one plus I two plus I three plus I four up to I N, ये इन जनरल इक्वेशन है। ओके, अगर आपको इसमें से हमारे केस के लिए जो कोड हमारा है, कोड क्या है, B one B two B three B four is equal to code हमारा है one one zero zero one one zero zero. Okay, इसे अगर आप यहाँ पे यूज करोगे तो आपका टोटल करंट मिलेगा I T is equal to I one plus I two, क्योंकि ये दोनों बिट की वैल्यू हमारी जीरो है। ओके, और यहाँ पे अगर हम इस वैल्यू को रिप्लेस करते हैं, ओके, तो I one as it is रखते हैं और आई टू की वैल्यू क्या होगी, आई टू की वैल्यू होगी आई One divide by two, I one divide by two, ये आई टू की वैल्यू है। ओके, आप यहाँ पे डायरेक्टली इस वैल्यू को भी रिप्लेस कर सकते हो। तो यहाँ पे अगर इस वैल्यू को रिप्लेस किया तो I one की वैल्यू क्या है, V R by two R, तो V R divide by two R plus I two की वैल्यू क्या है, आई टू की वैल्यू है यहाँ पे V R by four R, V R by four R, तो यहाँ पे लिख देंगे V R by four R. Okay, तो यहाँ पे we are हमारा कॉमन है, तो यहाँ पे V R divide by R common ले लेंगे, तो यहाँ पे हमें वैल्यू मिलेगी one by two plus one by four. Okay, अगर आपको यहाँ पे वोल्टेज की वैल्यू चाहिए, क्योंकि हमें अल्टीमेटली क्या करना है, इस एनालॉग, इस डिजिटल बिट्स को एनालॉग में कन्वर्ट करना है, तो डिजिटल वैल्यू क्या मिलेगी, V O is equal to minus I T into R F. ये हमने पिछले वीडियो में डिस्कस किया था कि क्यों यहाँ पे हमें ऑपरेशनल एम्पलीफायर का output V O is equal to minus I T into R F, ये जो रेजिस्टेंस है इसकी वैल्यू मिलती है। ओके, तो यहाँ पे मैं डायरेक्टली लिख देता हूँ, I T की वैल्यू हमारे पास यहाँ पे है और आर एफ की वैल्यू नहीं है। ओके, तो V R by R into one by two plus one by four, ये थी हमारी टोटल करंट की वैल्यू, और I one की वैल्यू और आर एफ को एज it is लिख देते हैं, और ये जो माइनस साइन है इसे भी एज it is लिख देते हैं। ओके, फॉर एग्जांपल यहाँ पे आर एफ और आर की वैल्यू, यहाँ पे जो रेजिस्टेंस है इस रेजिस्टेंस की वैल्यू और ये जो रेजिस्टेंस है इसकी वैल्यू कॉमन है। ओके, दोनों की वैल्यू इक्वल है, R F is equal to R, तो इस कंडीशन में हमें आउटपुट क्या मिलेगा, minus V R as it is और one by two plus one by four यहाँ पे आएगा। ओके, तो यहाँ पे ये जो कैलकुलेशन है वो आप बहुत इजीली कर सकते हो, तो इसकी वैल्यू आपको मिलेगी zero point seventy five into V R. Okay, तो यहाँ पे जो आपका रेफरेंस वोल्टेज होगा इसके हिसाब से यहाँ पे आपको एनालॉग आउटपुट वोल्टेज की वैल्यू मिल जाएगी। ओके, तो इस तरीके से आप यहाँ पे R to R ladder diagram का यूज करके डिजिटल बिट को एनालॉग में कन्वर्ट कर सकते हो। ओके, हमने यहाँ पे क्या किया है, जो भी बिट से इस बिट से करंट की वैल्यू निकाल ली है और करंट की वैल्यू को ऐड करके यहाँ पे जो टोटल करंट था उसको आर एफ से मल्टीप्लाई किया तो आउटपुट वोल्टेज मिल गया है। ओके, तो इस तरीके से आप यहाँ पे simply R to R ladder diagram का यूज करके ये जो बेसिक आपका डिजिटल डेटा है इसको आप यहाँ पे एनालॉग में कन्वर्ट कर सकते हो। ओके, नेक्स्ट वीडियो में एक और मेथड के बारे में डिस्कस करेंगे जिससे आप डायरेक्टली डिजिटल बिट को एनालॉग में कन्वर्ट कर सकते हो, लेकिन उससे पहले देख लेते हैं इसके एडवांटेजेस। तो ये जो मेथड है इसके बहुत सारे एडवांटेजेस है, जैसे कि यहाँ पे जो हमें रजिस्टर चाहिए उसमें दो ही वैल्यू चाहिए, R and two R. For example R is equal to one K है तो टू आर की वैल्यू यहाँ पे टू के मिलेगी। ओके, तो यहाँ पे जो मेथड है उसमें आप इजीली are और टू are को कंबाइन करके R to R ladder diagram बना सकते हैं। प्रीवियस मेथड में हमने देखा था कि उसमें स्केलिंग हमने रेजिस्टेंस में किया था, तो उस केस में हमें अलग-अलग वैल्यू के बहुत सारे रजिस्टर चाहिए थे, वो जो कि बहुत ही डिफिकल्ट था। ओके, तो यहाँ पे आप सिंपली are to are का यूज़ करके लेडर डायग्राम बना सकते हो। यहाँ पे अगर आपको नंबर ऑफ बीट ऐड करने हैं तो सिर्फ आपको are to are का एक और नेटवर्क ऐड करना है, तो आपका नेक्स्ट बीट ऐड हो सकता है। तो यहाँ पे अगर आपको नंबर ऑफ बीट इंक्रीज करने हैं तो आपको similar R to R value के लेडर डायग्राम ऐड करने पड़ेंगे, जो कि बहुत ही सिंपल है। ओके, ये जो मेथड है वो बाइनरी वेटेड रजिस्टर मेथड से इफेक्टिव मेथड है। ओके, नेक्स्ट वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि इस तरह से इंटीग्रेटेड सर्किट का यूज करके आप ये जो पूरा, अ, वर्क है analog digital to analog conversion वो कैसे कर सकते हैं। Thank you.